हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में नेचुरल तरीके से और नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से स्किन पॉलिश का बहुत ही ज़बरदस्त सा तरीका आप लोग को बताने जा रही हूँ। ये आपको नेचुरल तरीके से अच्छी तरह से आपके चेहरे को ग्लो देगा, फ्रेश करेगा और इसके अच्छे और इंस्टेंट रिज़ल्ट होते हैं क्योंकि इसमें नेचुरल चीज़ें यूज़ की गई हैं। तो जो जो चीज़ें इसमें यूज़ की गई हैं उनमें सबसे पहले है जी टर्मेरिक, हल्दी है। फिर चाहिए होगा बेसन, बेसन के बाद राइस फ्लोर, साथ में दही, उसके बाद टमाटो जूस। हमने टमाटो प्यूरी नहीं लेनी, टमाटो जूस लेना है। और साथ में ये मैंने भिगो कर रखी थी मुल्तानी मट्टी, क्ले मास्क जिसे कहते हैं। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिससे आज नेचुरल तरीके से स्किन पॉलिश करेंगे और वन बाय वन सारे स्टेप को फॉलो करेंगे। तो स्किन पॉलिश के पहले स्टेप की तरफ चलते हैं जो कि है क्लींजिंग, क्योंकि फेस का क्लीन होना, साफ़ होना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो फेस को करेंगे क्लीन। और तो यहाँ क्लींजिंग बनाने के लिए दो बड़े चम्मच भर के दही के शामिल किए हैं और दही में यूज़ किया जाएगा टर्मेरिक, हल्दी इसमें इस्तेमाल करूँगी। टर्मेरिक हेल्प करती है, लाइटन अप करती है आपकी स्किन को, हाइपर पिगमेंटेशन को, और जो भी आपकी स्किन पर एंटी इन्फ्लेमेटेशन होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है या कुछ भी इस तरह के आपकी स्किन ड्राई होती है या डार्क स्पॉट होते हैं या आपकी स्किन टोन बहुत ही ज़्यादा डार्क होती है तो उसको लाइटन अप करती है और बहुत अच्छा फ्रेश करती है। तो यहाँ क्लींजिंग का पहला स्टेप है। इसको करना किस तरह से है कि यहाँ मैंने दोनों चीज़ों को कर लिया है अच्छी तरह से मिक्स। अच्छा, यहाँ मैंने स्टील का बर्तन क्यों यूज़ किया है क्योंकि इसे मैं पाँच मिनट के लिए फ्रिज में ठंडा करूँगी। ठंडा करने के बाद जो है इसे फिर आपने फेस पर अप्लाई करना है क्योंकि समर सीज़न है तो उसमें जो है कोशिश क्या करें ठंडी चीज़ें अपने फेस पर यूज़ किया करें, या आपकी स्किन को बहुत ही अच्छा और इन्हांस करती हैं। और दस मिनट छोड़ देना है, देन आपने फेस को वॉश कर लेना है तो आपकी क्लींजिंग बहुत ही अच्छी तरह से हो जाएगी। वॉश करने से पहले थोड़ा सा आपने अपने फेस पर इसको रब भी करना है। क्लींजिंग के बाद सेकंड स्टेप आएगा मसाज का। मसाज करने के लिए यहाँ मैंने टमाटो जूस यूज़ किया है। टमाटो जूस को स्ट्रॉन्ग इंग्रेडिएंट्स माना जाता है स्किन को लाइटन अप करने के लिए, whitening करने के लिए। यहाँ मैंने टमाटो जूस लिया है। कोई सा भी आपने कॉटन का इस तरह से टुकड़ा लेना है, देन उसको जो है टमाटो जूस में डिप करना है और उसको अपने फेस पर इस तरह से अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आप इसको कुछ देर के लिए छोड़ देंगे, कॉटन ड्राई हो जाए फिर आपने उसको टमाटो जूस में डिप करना है, देन फिर जो है वो आपने फेस पर अप्लाई करना है। क्योंकि टमाटो जो है वो रिच होता है विटामिन सी में, विटामिन ई में, और ये बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट्स है आपकी स्किन को लाइटन अप, ब्राइटन अप करने के लिए।
देन इसके बाद थर्ड स्टेप करेंगे जो कि है मसाज। मसाज करने के लिए बेसन का इस्तेमाल करेंगे और साथ में राइस फ्लोर का यूज़ करेंगे।
राइस फ्लोर में एक्सीलेंट कंपोनेंट्स होते हैं जो कि आपकी स्किन को नरिश करते हैं। जब राइस फ्लोर और बेसन को मिक्स करके यूज़ किया जाता है तो ना सिर्फ ये आपकी स्किन को एक्सफ्लोरिएट करते हैं बल्कि ब्राइटन अप करते हैं और आपकी स्किन को बहुत अच्छा करते हैं। यहाँ मैंने दो टेबल स्पून राइस फ्लोर लिया है।
देन दो ही टेबल स्पून इसमें बेसन का यूज़ किया है और इनको मिक्स करने के लिए रोज़ वाटर का यूज़ करेंगे। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कि एक फ़ाइन सा पेस्ट बन जाए। जब ये फ़ाइन सा पेस्ट बन जाएगा तो इसे आपने अपनी फेस पर, स्किन पर अप्लाई करना है और छोड़ देना है कि ये अच्छे से ड्राई हो जाए। जब ड्राई हो जाएगा तो आपने इसको रब करके उतारना है और ये सारी डेड स्किन को रिमूव कर देगा, आपके ओपन पोर्स भी बंद हो जाएंगे और सारी स्किन अच्छी और फ्रेश हो जाएगी। जिनके फेस पर बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स हों वो ये वाला मास्क डेली भी यूज़ कर सकते हैं। इन दी एंड मास्क लगाएंगे जो कि है क्ले मास्क। यहाँ मैंने मुल्तानी मिट्टी वो भिगो कर रख दी थी। भिगोने के बाद वो कुछ इस तरह से हो गई। देन इसमें पानी शामिल करूँगी। पानी शामिल करने के बाद ये अच्छा फ़ाइन सा पेस्ट बन जाएगा इस तरह से। फिर आपने इसे अप्लाई करना है मास्क। और ये जिनको पिंपल्स का इशू हो, एक्नी बहुत ज़्यादा उनके चेहरे पर हो, तो वो अगर इसे डेली यूज़ करेंगे उनकी एक्नी ख़त्म होगी। इवन के जिनके पिंपल्स के स्कार्स होते हैं वो भी ख़त्म होंगे और नेचुरली तौर पर आपकी स्किन बहुत अच्छी होगी। तो इसे आप डेली मास्क के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये थी आज की कंप्लीट वीडियो, नेचुरल तरीके से स्किन पॉलिश करना बताई। होप सो मेरी वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आऊँगी। अल्लाह हाफिज़।